Ranawat Diet में आपका स्वागत है। जय श्री रामा कृष्ण। आज आपको बता रहा हूँ, काफ़ी लोग जवानी में मल त्यागते हैं बलपूर्वक। जवानी होती है, बलपूर्वक मल मल त्याग देते हैं, आसानी से टट्टी जाते हैं। जब धीरे धीरे कब्ज बढ़ती है तो उनमें क्या रोग बढ़ेंगे उन्हें पता नहीं है। कब्ज से गैस्ट्रिक प्रॉब्लम तो होती होती है, पर गुदा के अंदर तीन रोग पाए जाते हैं, फिस्टुला, फिशर और बवासीर। ये दिक्कतें जवानी में पता नहीं पड़ता है, जब जब जैसे शरीर कमज़ोर पड़ने लगता है या लगातार ये बीमारी रहती है तो इसको बढ़ावा मिलता है। अब ये इसमें क्या खाएं क्या नहीं खाएं ये सब जानने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें। मैं डॉक्टर गुना सिंह राणावत, साइकोलॉजिस्ट और डाइटिशियन, आज आपको बता रहा हूं कि फिशर, फिस्टुला और बवासीर, जिसको मस्से भी कहते हैं, गुदा के अंदर होते हैं, तो मल त्यागते वक्त कष्ट होता है। शुरू शुरू में तो कष्ट पता नहीं चलता है क्यों जवानी में आदमी बलपूर्वक मल त्यागता है, क्योंकि उसमें कब्ज हो जाती है और कॉन्स्टिपेशन होने से, कब्ज होने से व्यक्ति जवानी में तो इतना परेशान नहीं होता है, पर जैसे जैसे आयु बढ़ती है और रोग बढ़ता है तब परेशान होना शुरू हो जाते हैं। तो इस दौरान अगर इस प्रकार से कोई पीड़ित है तो आप सबसे बढ़िया है इसमें आप जो मैदे वाले आहार हैं उसको त्याग करें, कोशिश करें गैस्ट्रिक वाले आहार हैं उसको त्यागें। आलू जैसे तो उनसे भी कब्जी होगी, ज़्यादा दूध दही लेंगे तो उससे भी कब्जी होती है। और आप देखेंगे कि जिसमें मैदे से बनी हुई आइटम होती है उनसे भी तकलीफ होती है। और जब रोग बढ़ जाएगा तो गरम मसाले या अचार चीज़ें ऐसी खाएंगे तो आपको तकलीफें बढ़ सकती है। तो कोशिश ये कीजिए कि आपको फाइबर आहार लेना है। फाइबर डाइट जो होती है जिसमें रेशा होते हैं, वो रेशा वाली आहार लेंगे आहार लेंगे तो आपको कब्ज नहीं रहेगी। जैसे खीरा ले सकते हैं, सलाद के रूप में आप ककड़ी वगैरह भी ले सकते हैं, तो एक फल भी आप ले सकते हैं जिसमें पर्याप्त फाइबर होते हैं। इसमें अगर आप देखेंगे मेथी के अंदर, जौ के अंदर अच्छे फाइबर पाए जाते हैं जिससे कब्ज नहीं रहती है। और इसी रूप में अगर आप जो चूर्ण खाएंगे तो हो सकता है कि अत्यधिक चूर्ण की वजह से कई बार पेट में जख्म होने के भी संकेत होते हैं, क्योंकि वो बलपूर्वक आपके टट्टी को निष्कासन करती है। इसलिए आपको अच्छे आहार में कोशिश कीजिए कि अंकुरित आहार हो तो सबसे बढ़िया है। शाम को मूंग भी भिगो लीजिए, सुबह आप मूंग खाएंगे तो उसके अंदर भी फाइबर होंगे और आपको इन रोगों से, यानी कि पहले जो रोग हो उससे पहले कब्जी होती है, वो कब्ज जो कॉन्स्टिपेशन है उसमें राहत मिलेगी। अगर आप कोई सार्थक टिप्पणी करेंगे तो सार्थक टिप्पणी का जवाब दूंगा। मिलते हैं नए अपडेट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।